तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे राहु अगर आपके लगन चार्ट में बारहवें भाव में स्थित हो तो आपको क्या-क्या परिणाम दे सकता है। तो अब तक हमने ग्यारहवें भाव तक बात की है और ये अंतिम वीडियो है, उसके बाद राहु का ये सारे वीडियो पूरे हो जाएंगे और ये सारे वीडियो आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। और भी जो ग्रह हैं उनके भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएंगे, तो आप वहां से चेक करके देख सकते हैं। तो अगर हम बात करें राहु के रिजल्ट की बारहवें भाव में, तो देखिए राहु आपको ये देखना पड़ेगा कौन सी राशि में बैठा है। मोस्टली ये देखा गया है कई कई बार राहु यहाँ पर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देता है, केवल कुछ ही स्थितियों में यहाँ पर बहुत अच्छा रिजल्ट ये दे सकता है। लेकिन क्योंकि ये फॉरेन का कारक माना जाता है, विदेशी एलिमेंट है ये, तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपको विदेश से जोड़कर तो रखेगा और विदेश में आपको फ़ायदा करवाएगा ये नहीं, ये आपके चार्ट पर ही डिपेंड है। इसके अलावा आपके बारहवें घर का स्वामी इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। आपके चौथे घर में कोई प्लेनेट बैठा हो और उसकी दृष्टि आपके बारहवें घर पे पड़ रही हो तो उसका भी रोल बहुत ज़बरदस्त होगा। इसी तरह से आपका लग्नेश आपको देखना पड़ेगा, क्या आपका बारहवें घर का स्वामी आपके लगन में बैठा है या आपका लगन का स्वामी बारहवें घर में बैठा है, तो ये चीज़ें आपको चेक करनी होंगी अपनी कुंडली में। तो बारहवें घर में जब भी राहु हो, अगर अच्छी स्थिति में हो तो क्या-क्या परिणाम देता है। सबसे पहले हम अच्छी स्थिति की बात कर लेते हैं। देखिए ऐसा राहु अगर बारहवें घर में हो तो आपको विदेश में सेटलमेंट दे सकता है। इसी तरीके से आपके जितने भी कॉन्टैक्ट्स होंगे किसी भी कंट्री में, उनसे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आपका कोई विदेश से जुड़ा हुआ व्यापार हो सकता है या अक्सर आपके अपने जॉब की वजह से भी विदेश में यात्राएं हो सकती हैं। तो जितने भी ट्रेवल होंगी उनसे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा। इसी प्रकार से ये राहु आपको यहाँ पर बारहवें घर से कोई अन्य सुख भी दे सकता है। किसी भी तरीके का यहाँ पर आपको स्पिरिचुअल लाइन में जाना हो, अध्यात्म की दुनिया में जाना हो, तो ये राहु आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और आप लोगों ने महसूस भी किया होगा, जिनकी भी महादशा अगर हो रही हो या जिनकी अंतर्दशा भी रही हो और आपका राहु बारहवें घर में हो, तो निश्चित ही आपको अध्यात्म की दुनिया में काफ़ी ज़्यादा सक्रिय करेगा। इसी प्रकार से आपको ये किसी ऐसे स्थान पर भी ले जा सकता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड वो स्थान हो और वहाँ पर आप कुछ साधना करें या पूजा पाठ करें, कुछ भी करें, तो ऐसी गतिविधियाँ आप कर सकते हैं। तो कुछ ही मामलों को लेकर यहाँ पर राहु के रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाएंगे। बाकी ज़्यादातर मामलों में यहाँ पर राहु के जो रिजल्ट हैं वो बहुत ख़राब भी देखने को मिल रहे हैं। तो आपका यहाँ पर राहु जितने ज़्यादा आप विदेश यात्रा करेंगे, जितने ज़्यादा आप विदेशी लोगों से कांटेक्ट में रहेंगे या अपनी कंट्री के जो लोग बाहर रह रहे हैं उनसे कांटेक्ट में रहेंगे, उतना ही आपको फ़ायदा देगा।
इसी तरीके से अगर हम खराब रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ का जो राहु होगा वो आपको जेल यात्रा तक करवा सकता है। ये राहु आपको जेल यात्रा कब करवाएगा? ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा खराब स्थिति में हुआ या यहाँ पर शनि या फिर मंगल जैसे प्लेनेट और स्थित हुए तो निश्चित ही आपको जेल यात्रा हो सकती है। इसी प्रकार से आपके अक्सर खर्चे होते रहेंगे, आपके हॉस्पिटल के खर्चे भी होंगे और आध्यात्म की दुनिया में अगर आपको ये सक्रिय करता है राहु तो आप अपने पैसे का दान बहुत ज़्यादा करेंगे, आप बहुत ज़्यादा दानी व्यक्ति होंगे। तो यहाँ पर राहु अगर खराब स्थिति में हो तो अनियोजित खर्चों को दिखाता है, यानी आपके खर्चे अचानक होंगे। इसी प्रकार से ये राहु हॉस्पिटल के लिए कोई ना कोई बड़ा खर्चा और कोई ना कोई खर्चा, ऐसा खर्चा जिसके बारे में आपने सोचा ही ना हो और वो खर्चा भी बहुत बड़ा होगा, तो आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसके ऊपर इसका सीधा सीधा असर पड़ेगा। इस प्रकार का राहु कुछ गलत रिलेशनशिप की तरफ भी लेकर जाता है। अगर आपका बारहवें घर में राहु है तो आपके साथ अक्सर रिलेशनशिप में चीटिंग हो सकती है और अगर गोचर में भी अगर वो बारहवें घर से गुजर रहा हो किसी का भी, तो भी आपकी ऐसी संभावनाएं बनती हैं। पर आपको अपने बारहवें घर के स्वामी को जरूर देखना चाहिए। इसी प्रकार से आपकी कुंडली में शनि की स्थिति काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। तो बारहवां राहु है वो अक्सर यहाँ पर आपको किसी ना किसी वजह से, किसी ना किसी मुद्दे की वजह से फालतू के कामों में फंसाए रखेगा, आपके जीवन को बिल्कुल बांध के रख देगा। और ऐसा राहु आपको कुछ ऐसी गतिविधियों में, जैसे कि आप कोई किसी प्रॉपर्टी के विवाद में फंसे हुए हैं, आप किसी लीगल केस में फंसे हुए हैं, तो उन केसेस की वजह से आपको बहुत ज़्यादा धन का नुकसान करवाएगा। ऐसा राहु अक्सर आपकी मैरिड लाइफ में आपको असंतुष्टि देगा और ये किसी और के साथ रिलेशनशिप बनाने की आपकी प्रवृत्ति को भी दिखाता है। ये राहु आपको बहुत ज़्यादा बदनाम भी कर सकता है। तो आप अगर एक बिजनेसमैन है, बिजनेस में आपके कुछ घपला होने की वजह से आप बदनाम हो सकते हैं, आपकी खुद की कोई ना कोई ऐसी बड़ी गलती हो जाएगी, आपका कोई ऐसा डिसीजन हो जाएगा जो बहुत ज़्यादा गलत हो जाएगा। तो ऐसा राहु अक्सर आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानियां देता है। इसी तरीके से बारहवें घर का राहु हो तो कुछ कुछ जातक ऐसे हैं जिनको भूत के सपने आते हों, जिनको बहुत डरावने सपने आते हों और आपको रात्रि को लंबे समय तक पूरी रात लगभग नींद नहीं आती और अगर आती भी है तो आप बिल्कुल डरे डरे से रहते हैं। इसी प्रकार से ऐसे जातक जिनका राहु बारहवें घर में होगा उनको रात्रि को लगभग 10-11 बजे के बाद जब वो बाहर निकलेंगे अपने घर से तो उनको काफ़ी ज़्यादा डर लगेगा। रात्रि में ये, ये लोग बहुत ज़्यादा भयभीत हो जाते हैं किसी भी बात को लेकर। तो ऐसे जातकों को चाहिए कि वो सबसे पहले अपने रूटीन पर ध्यान दें और आपकी हेल्थ को भी डैमेज करेगा ये राहु। इसके अलावा यहाँ से अगर दृष्टियों की बात करें तो ये राहु देखता है आपके चौथे घर को, तो चौथे घर को जब भी देख रहा होता है आपको घर से दूर ले जाता है, आपकी माताजी को हेल्थ संबंधी समस्या दे सकता है और घर के सदस्यों के बीच में और आप में बहुत ज़्यादा जो विचारों की दूरी है वो बहुत ज़्यादा रहेगी, ऐसा भी हो सकता है। तो घर में कोई ना कोई प्रॉब्लम अवश्य देता है। इसके अलावा आपको कर्जे की समस्या देता है, कर्जा आपके ऊपर हो सकता है और बहुत सारे ऐसे कार्य जो इलीगल हैं, जो बहुत गोपनीय भी हैं और इलीगल भी हैं, उनकी मदद से आपको वो नुकसान करवाता है। इसी प्रकार से जब ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने पर लग जाए तो ऐसे जातकों को ये विदेशों से बहुत बड़ा कोई गेन देता है। अब चौथे घर को राहु देख रहा होता है तो परिवार के सदस्यों के बीच में कई बार बनती नहीं है, घर में कोई ना कोई विवाद चलता रहता है प्रॉपर्टी को लेकर, तो आपके मन की जो शांति है वो बिल्कुल ये भंग रखेगा। इसी प्रकार से राहु देखता आपके छठे घर को, तो छठे घर को जब भी देख रहा होता है आपको बहुत ही ज़्यादा अपने रूटीन के प्रति बाध्य करता है। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, आप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होना चाहेंगे जीवन में और ऐसा कुछ करना चाहेंगे जैसे आप बारहवें घर से संबंधित कोई काम कर रहे हो, तो ऐसा राहु जो भी होगा छठे घर को देखेगा तो आपके शत्रुओं की वजह से आपको नुकसान होगा। आपके जो रोग हैं, कोई भी हेल्थ इश्यू आएगा बड़ा, उसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा नुकसान देगा। और ऐसा राहु आपको कोई बहुत बड़ा लोन दिलवा देता है और उसके बाद आप उसको चुका नहीं पाते, तो धन संबंधी समस्याएं तो देता ही देता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी दिक्कतें आपको देता है। ये लाइफ में आपके संघर्ष बहुत ज़्यादा देगा। आपको कंपटीशन में कहीं भी फाइट करोगे तो आपको उससे निकलने नहीं देगा। तो ऐसा राहु बहुत परेशान कर देता है कई कई बार। और ये राहु अगर बहुत अच्छी स्थिति में हुआ तो फिर आपको बहुत सारे अच्छे रिजल्ट भी देता है। तो इसके बाद ये देखता है अष्टम को। अष्टम भाव को जब भी देख रहा होता है तो अचानक कोई आपकी दुर्घटना हो जाती है, उसकी वजह से हेल्थ डैमेज हो जाती है और कोई ना कोई अनावश्यक खर्चा आपका हो जाता है। कोई छोटी सी चोट लगने पर भी आपका खर्चा बहुत बड़ा हो जाता है। ऐसा राहु आपको प्रॉपर्टी संबंधी केसेस देता है, प्रॉपर्टी में नुकसान देता है। हो सकता है कि पैतृक संपत्ति का आपको पूरा लाभ ना मिले और आपको अपने इन-लॉज से भी कोई विशेष फायदा ना मिले, ऐसा हो सकता है। अष्टम को जब ये राहु देख रहा होता है तो आपके इंट्यूशंस को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। अष्टम का और आपको बारहवें घर का नॉलेज काफ़ी अच्छा देता है। तो ऐसे में जातक बहुत ही ज़्यादा सेक्रेटिव होगा और वो जातक हमेशा कुछ ना कुछ नया खोजने को लेकर लगा रहेगा। ऐसे जातक शुरुआत से ही इनकी प्रवृत्ति विदेश में बसने की या विदेश के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने की रहती है। अगर आपकी कुंडली में थोड़ा सा भी सपोर्ट मिल रहा हो राहु को तो ये आपको विदेश में बहुत जल्दी सेटल कर सकता है। इसी प्रकार से अक्सर आपकी मैरिड लाइफ को भी ये डिस्टर्ब करता रहता है। आपके अपने पार्टनर के साथ अक्सर फाइट्स होते रहेंगे। आपको बिस्तर का सुख ठीक से नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर राहु इस भाव के गुणों को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा, जिससे आपको बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन देगा। तो आप अपने पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं ज़रूर असंतुष्ट रहेंगे। तो ऐसा राहु आपको बहुत बार परेशान करके रख देता है और अगर अच्छी स्थिति में हुआ तो सिर्फ और सिर्फ ये आपको विदेशों से लाभ देता है और आध्यात्मिक प्रगति जीवन में ज़रूर देता है।
तो ये राहु में आपको सावधान जरूर रहना है। आपको बहुत ज़्यादा ये पनिशमेंट दिलवा सकता है, आपको बहुत ज़्यादा बदनाम भी करवा सकता है। अब आपको ये देखना पड़ेगा इसकी आपको महादशा है या नहीं है, कौन सी राशि में बैठा है। तो अगर ये यहाँ पर अच्छी स्थिति में नहीं हुआ, आपको बहुत ज़्यादा खर्चीला इंसान बना देगा। आपकी लाइफ आपको खुद को समझ में नहीं आएगी कि आपको कौन से समय क्या करना है। आप जो भी प्लान करेंगे आपके जीवन में वो आपके सफल नहीं होंगे। इसी तरह से आप कोई डिसीजन लेंगे, कोई निर्णय लेंगे, वो भी आपके लिए सही नहीं जाएगा। तो ये राहु बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत क्रिएट करता है। तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट रहते जब भी आपके बारहवें घर में राहु स्थित हों।